हेलो दोस्तों, सभी को स्वागत करता हूं Sanath easymind tutorials पर। आपके सामने एक और नया वीडियो लेकर मैं यहाँ पे शामिल हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा microsoft excel के बारे में बेसिक नॉलेज और बेसिक जानकारी जो आपको पता होना चाहिए। फ्रेंड्स, जो लोग भी देने जा रहे हैं skill test, कोई भी एग्जाम हो आपका, एसएससी, सीएचएसएल हो, सीजीएल हो, या फिर आगे आने वाले जो भी आईसीसीआर का अभी फिलहाल में रिजल्ट, रिजल्ट आया है और उसमें उन्होंने दिया है अपना skill test के बारे में कब वो लोग एग्जाम करवाएंगे, तो वो अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैं बेसिक नॉलेज दूंगा आपको skill test के बारे में, जो कि एक्सेल से जुड़ा हुआ है। एक्सेल में जो जो बेसिक फंक्शंस है आपको बस आज वो बताऊंगा मैं, और इसके अगले वीडियो में अगला पार्ट में हम करेंगे एक क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर में आया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे जब आप नया पेज एक खोलेंगे एक्सेल में, microsoft excel खोलेंगे, 2003 से ऊपर का जो भी वर्जन है सभी में ये सेम कॉमन होगा। ओके, फंक्शंस सेम ही रहेगा। तो देखिए अब आप खोलेंगे यहाँ पे फाइल में जाएंगे, आप जाके यहाँ पे न्यू कर सकते हैं। ओके, या फिर आपका ब्लैंक डॉक्यूमेंट खुल के आ जाएगा, सब ब्लैंक आ जाएगा। मैंने यहाँ पे खोल रखा है, ओके, तो इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ। तो देखिए और ये है उसका सारा फंक्शंस हम देख लेंगे। ये सब टैब्स है। देखिए होम टैब, होम में आपको पेस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, कट, कॉपी, फॉर्मेट, पेंटर, ये आप हम लोग हम लोग सब सीखेंगे। ये जब एक एक करके हम करेंगे तो सब सीख जाएंगे। ओके, और ये बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, इसका जो शॉर्टकट की है वो आप याद रखिए। बोल्ड का है control plus B, control plus I, control plus U. जब आप यूज करेंगे तो आपको प्रैक्टिस में आ जाएगा, और ये आप यूज करेंगे तो अच्छा रहेगा आपके लिए, क्योंकि टाइम बचेगा, क्योंकि टेन मिनट्स का ही टाइम होता है, दस मिनट का टाइम दिया जाता है एग्जाम में, तो ईजी रहेगा। और ये देखिए यहाँ पे ये हाईलाइट कर सकते हो टेक्स्ट को, यहाँ पे कलर कर सकते हो। देखिए मान लीजिए मैं यहाँ पे कुछ लिख रहा हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे लिख दिया राहुल, तो राहुल को आप यहाँ पे बोल्ड कर सकते हो। ओके, यहाँ पे सिलेक्ट करके कंट्रोल बी प्रेस करना तो बोल्ड हो जाएगा। ओके, उसके बाद कंट्रोल आई प्रेस किया तो इटैलिक हो गया, और कंट्रोल यू प्रेस किया तो आपका अंडरलाइन हो गया। तो आप तीनों चीज कर सकते हैं और उसको अनसिलेक्ट भी कर सकते हैं इजीली। इसके बाद अब अगर आप उसको हाईलाइट करेंगे तो हाईलाइट हो जाएगा, ये देखिए सेल हाईलाइट हो गया। ठीक है, अब कंट्रोल यू प्रेस कर देना, कंट्रोल जेड प्रेस कर देना अंडू के लिए। बेसिक फंक्शंस वही रहेगा। और अगर इसको कलर करना चाहता हूँ फॉन्ट को, तो यहाँ पे आप दे सकते हो कलर अपने पसंद से। ओके, तो ये चीज़ है। और देखिए यहाँ पे क्या है, इसमें आप इसको लेफ्ट अलाइन कर सकते हो। मान लीजिए लेफ्ट अलाइन ओके है, अब इसको मिडिल में करूंगा, सेंटर में, तो देखिए सेल का सेंटर में यहाँ पे आ गया, सेल का सेंटर में आप देख सकते हैं, और यहाँ पे राइट अलाइन हो जाएगा। और यहाँ से हम मर्ज कर सकते हैं। मर्ज का हम फंक्शन देखेंगे बाद में जब हम क्वेश्चन करेंगे। दो तीन सेल को आप एक ही में मर्ज कर सकते हो यहाँ से। और देखिए यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ कुछ, तो इस सेल को मान लीजिए मुझे जनरल बनाना है, ये सेल को, ये जनरल सेल है। जनरल सेल मतलब इसमें कोई नंबर और अल्फ़ाबेट कुछ भी आ सकता है। अगर इसको सिर्फ मेरे को नंबर वाला सेल बनाना है, मतलब इसमें सिर्फ नंबर ही आएगा, तो यहाँ पे नंबर में क्लिक कर दूंगा। देखिए यहाँ पे नंबर ले लेगा, कोई भी नंबर आएगा तो नंबर आ सकता है। ठीक है, इस तरीके से होगा। अगर मैं इसको देखिए यहाँ पे इस सेल को, पूरा सेल को सिलेक्ट कर रहा हूँ मैं, सिलेक्ट करके मान लीजिए इसको मैं कर दे रहा हूँ अभी अकाउंटिंग कर सकता हूँ, शॉर्ट डेट कर सकता हूँ, लॉन्ग डेट कर सकता हूँ, टाइम कर सकता हूँ, परसेंटेज कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये इतना काम में आपको नहीं आएगा, बस मैं बता दे रहा हूँ। जैसे कि अब अगर अगर आप डेट सिलेक्ट करेंगे, शॉर्ट डेट, तो डायरेक्टली आप डेट अगर दोगे, डेट के फॉर्मेट पे मान लीजिए मैं लिखूंगा <clears throat> वन मैंने लिख लिया, ठीक है, तो डायरेक्टली देखिए वन वन जीरो जीरो ये डेट ले लिया जाएगा, डेट के फॉर्मेट में ही आ जाएगा। ओके, अगर मान लीजिए मैंने लिखा ट्वेल्व जैन, देखिए ट्वेल्व वन ट्वेंटी ट्वेंटी आ गया ना, मतलब बस ट्वेल्व जैन मैंने क्लिक किया। तो अब देखिए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, मान लीजिए लिख रहा हूँ आज का डेट कितना है, ट्वेंटी ओ सी टी, बस इतना मैंने लिखा, वो पूरा डेट ले लेगा। देखिए twenty ten two thousand twenty, तो डेट का फॉर्मेट है, डेट ले लिया है। अगर मैं इसको परसेंटेज बना देता हूँ, देखिए फ्रेंड्स परसेंटेज है, परसेंटेज बनाऊंगा तो ये सब चीज़ परसेंटेज में आ गया, बाय डिफॉल्ट ये गार्बेज वैल्यू आ गया, ठीक है। मैं आपको टाइप करके दिखाता हूँ। मान लीजिए कोई मैं यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ फोर्टी फाइव, तो ऑटोमेटिकली परसेंट का साइन भी आ जा रहा है देखिए साइड में। ओके, जो आप टाइप करेंगे परसेंटेज आ जाएगा, क्योंकि सेल परसेंटेज का बन गया है अभी। इसके बाद इसको आप यहाँ से भी कर सकते हैं इजीली फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे अगर आप परसेंटेज सेलेक्ट कर देंगे तो परसेंटेज आ जाएगा, और इसका शॉर्टकट की है कंट्रोल शिफ्ट परसेंटेज, यहाँ पे देख सकते हैं आप। और यहाँ पे इसका डेसिमल देखिए, और एक चीज़ है, यहाँ पे आप ऐसे भी जा सकते हैं, राइट क्लिक करेंगे सेल के ऊपर, राइट क्लिक करके आप यहाँ पे जाएंगे फॉर्मेट सेल्स पे, ठीक है। जब आप यहाँ पे जाएंगे तो आपका यहाँ पे ऑप्शन खुल के आ जाएगा, थोड़ा लेट हो रहा है। ओके, देखिए हाँ ये आ गया परसेंटेज। अब परसेंटेज में देखिए यहाँ पे डेसिमल प्लेस दिया हुआ है, इसको आप दो से तीन कर सकते हैं, मतलब परसेंटेज के बाद जैसे आता है ना twenty three point two six, तो पॉइंट टू सिक्स मतलब दो आया डेसिमल के बाद, तो कितना डेसिमल आप चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने फोर डेसिमल कर दिया, तो यहाँ पे देखिए ninety eight point zero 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 zero, चार डेसिमल। तो ये आप अपने हिसाब से यहाँ से भी बढ़ा बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। यहाँ पे छोटा कर रहा हूँ मैं डेसिमल प्लेस, और यहाँ पे सॉरी यहाँ पे बड़ा हो रहा है डेसिमल प्लेस, ज़्यादा बढ़ते जा रहा है, यहाँ पे छोटा हो रहा है। ओके, तो यहाँ से भी इजीली आप कर सकते हो। तो ये सब ऑप्शंस है, बेसिक ऑप्शंस। और कुछ चीज़ें हैं देखिए, जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पे कुछ रैंडम नंबर टाइप कर रहा हूँ, आपको कुछ फंक्शंस बता देता हूँ। देखिए अगर आप एंटर प्रेस करेंगे तो नीचे वाले सेल को जाएगा ऐसे करके, अगर आप टैब प्रेस करेंगे तो राइट साइड को जाएगा। ओके, और आप एरो कीज में भी जा सकते हैं ऊपर नीचे। ओके, तो देखिए यहाँ पे कुछ डाटा ले ले रहा हूँ मैं रैंडमली आपको बताने के लिए। ओके, तो ये डाटा मैंने ले लिया। अब देखिए इसको मेरे को मान लीजिए सेंटर लाइन पहले करना है, सेंटर लाइन, तो सेंटर के लिए यहाँ पे मैं चले जाऊंगा, सेंटर कर दूंगा, ठीक है। अब देखिए मेरे को मान लीजिए यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक का मेरे को क्या चाहिए, मान लीजिए सम चाहिए मेरे को, सम। तो यहाँ पे डायरेक्टली जाऊँगा, यहाँ पे देखिए ऑटो सम का ऑप्शन आ रहा है आपको, ऑटो सम। ऑटो सम में आपको सम टाइप कर देंगे, सम पे क्लिक कर देंगे तो आपका सम आ जाएगा 260, ठीक है, ऑटोमेटिकली। अगर मान लीजिए यहाँ पे सम के सिवा मेरे को चाहिए, इन सब पे चाहिए मेरे को एवरेज, तो यहाँ पे जाए, जाएँगे, यहाँ पे जाके ऑटो सम डायरेक्टली हो जा रहा है। ये ऑटो सम फिर से मैंने कर दिया, एक मिनट बता रहा हूँ आपको एवरेज का। देखिए यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन है, देखिए दूसरा है एवरेज। एवरेज आएँगे तो एवरेज देखिए आ गया thirty seven point one four two eight six, ठीक है। अब देखिए अब क्या ऑप्शन है यहाँ पे, अब यहाँ पे काउंट कर सकते हैं, काउंट, काउंट नंबर्स। देखिए टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक आपका आठ नंबर है, ठीक है। ये देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपका टोटल एट सेल्स है, ठीक है। तो एट वो दिखा दिया, आ, मतलब काउंट। अब देखिए अब यहाँ पे इसमें से आप मैक्स वैल्यू निकाल सकते हैं, यहाँ पे मैक्स, तो इन सब में से मैक्सिमम नंबर क्या है सिक्सटी, वो आ गया। अगर आप यहाँ से मिनिमम निकालोगे तो मिनिमम भी आ जाएगा, देखिए मिनिमम एट, ओके, ये सब चीज़ें। और कुछ एक इंपॉर्टेंट है, जैसे कि देखिए मान लीजिए मैंने यहाँ पे टाइप किया वन, यहाँ पे टाइप किया टू, अब इस फॉर्मेट में मेरे को चाहिए वन टू थ्री फोर ऐसे करके मेरे को ट्वेंटी तक चाहिए। तो मैं बस क्या करूंगा, यहाँ पे देखिए एक प्लस का सिंबल आ रहा है, यहाँ पे ऐसा सिंबल आ रहा है जो थोड़ा मोटा वाला प्लस आ रहा है, यहाँ पे एक छोटा वाला प्लस आएगा। देखिए कॉर्नर पे आप ले जाएंगे सेल के तो छोटा वाला प्लस आएगा। बस इन दोनों का आपको सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट करके छोटा वाला प्लस को लेके बस आपको ड्रैग कर देना है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे साइड में देखिए प्लस के साइड में आपको सिंबल दिख रहा होगा फाइव सिक्स सेवन, तो जितना मेरे को चाहिए, मान लीजिए मेरे को टेन तक चाहिए तो टेन में कर दूंगा तो अप टू टेन वो आ जाएगा। मान लीजिए और भी चाहिए मेरे को ट्वेंटी तक चाहिए, ट्वेंटी तक, तो ट्वेंटी ऑटोमेटिकली हो गया। मेरे को टाइप लिखना जरूरत नहीं। ये सब चीज़ें आपको पता होना चाहिए, बहुत ही जल्दी क्विक टाइम में आप कैसे करेंगे उसके लिए, ओके। अभी ये one two three four format में मान लीजिए मैं यहाँ पे दूंगा टेन, फिर दूंगा ट्वेंटी, ओके, ऐसे दे रहा हूँ मैं। तो इसको अगर आप करेंगे देखिए क्या ऑप्शन आ जाएगा। देखिए इसको अगर ड्रैप करेंगे देखिए थर्टी फोर्टी उस रेंज में बढ़ता जाएगा, मतलब जैसे ही आप बढ़ाएंगे उसी टाइप का बढ़ेगा। मान लीजिए मैं बढ़ा रहा हूँ वन, उसके बाद कर रहा हूँ थ्री, उसके बाद कर रहा हूँ फाइव, तो दो दो के डिफरेंस में बढ़ रहा है। अब देखिए तो ये दो दो के डिफरेंस में बढ़ेगा यहाँ पे देखिए, तो दो दो के डिफरेंस में बढ़ रहा है, ओके, टू टू डिफरेंस में बढ़ेगा, तो इस टाइप का होगा। पर इस पे आप आ, सारा फंक्शंस वगैरह कर सकते हैं, ओके। अब चलते हैं, चलिए आपको कुछ इंसर्ट करना है, टेबल आप इंसर्ट कर सकते हैं। ये होम का पेज हो गया। अब देखिए यहाँ पे इंसर्ट, इंसर्ट में अगर जाएंगे तो आप यहाँ से पिक्चर इंसर्ट कर सकते हैं, टेबल इंसर्ट कर सकते हैं, टेबल जितने का आपको चाहिए उतने का आप इंसर्ट कर सकते हैं, ओके। इसके बाद शेप्स इंसर्ट कर सकते हैं, ओके, स्क्रीनशॉट ले, ले सकते हैं, column, pie chart, bar graph, ये तो बहुत एडवांस लेवल का हो गया, इतना आपका नहीं आएगा एग्जाम में, और यहाँ से ड्रॉ कर सकते हैं, ओके। टेक्स्ट के लिए यहाँ पे टेक्स्ट डायरेक्टली आप क्लिक करेंगे तो टेक्स्ट आ जाएगा, हेडर फुटर डाल सकते हैं। तो इसके बाद देखिए पेज लेआउट, ये इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी आपको क्वेश्चन में दे देगा कि मार्जिन आपको क्या सेट करना है, नॉर्मल, अगर आप नॉर्मल लेंगे तो मार्जिन नॉर्मल सेट हो जाएगा आपका, अगर आप मा-, मार्जिन वाइड लेंगे तो वाइड, जो आपको ऑप्शन में दिया होगा, या फिर कस्टम मार्जिन अगर आप सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे देखिए टॉप से मेरे को कितना डिस्टेंस चाहिए, लेफ्ट से कितना चाहिए, राइट से कितना मतलब चाहिए डिस्टेंस, बॉटम से कितना चाहिए, फुटर हेडर, ये सब आप कर सकते हैं, अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं अगर आपको एग्जाम में दिया होगा, ठीक है। अगर वरना नहीं दिया होगा तो आपको डायरेक्टली बोला होगा कुछ मार्जिन सेट करने के लिए, जैसे कि यहाँ पर लिखा होगा नॉर्मल, तो नॉर्मल आप कर देना। इसके बाद ओरिएंटेशन आपको दिया होगा पोर्ट्रेट या लैंडस्केप, ठीक है। पोर्ट्रेट अगर आप लेंगे तो पोर्ट्रेट में आ जाएगा और लैंडस्केप लेंगे तो लैंडस्केप में आ जाएगा, ओके। जैसे आपको दिया होगा क्वेश्चन में वही आप सिलेक्ट करना। अब देखिए साइज, साइज में आपको जो साइज दिया होगा वो आप ले लेना। यहाँ पे लेटर साइज सिलेक्ट हुआ है, आप ए फोर ले सकते हैं, जनरली ए फोर देता है वो, तो ए फोर ले लेना आप, तो आपके हिसाब से, ओके, कोई भी आप ले सकते हैं। अब देखिए बाकी जो क्या है इसका प्रिंट एरिया, प्रिंट एरिया यहाँ पे देखिए सेट प्रिंट आप कर सकते हैं, ब्रेक बैकग्राउंड दे सकते हैं, इतना इंपॉर्टेंट ये सब नहीं है, ओके। अब देखिए नेक्स्ट चलते हैं फॉर्मूलाज। ये इंपॉर्टेंट है फॉर्मूलाज तो यहाँ पे है बहुत सारा चीज़, लेकिन आपको जब मैं क्वेश्चन करवाऊंगा तो आपको वहां से पता चल जाएगा इजीली, ओके। तो चलिए अब चलते हैं एक छोटा सा एग्जाम्पल में। देखिए मैंने एक खोल के रखा है, ये एक मैंने छोटा सा टाइप करके रख दिया आपके लिए, तो कुछ कुछ हम कैलकुलेट कर लेंगे इसमें से तो हो जाएगा इजीली, ओके। देखिए ये देखिए, ये मान लीजिए पहला एक है जिसमें कि नेम दिया हुआ है, कुछ बच्चों का नाम दिया हुआ है, उनका सब्जेक्ट वन का डिटेल है, सब्जेक्ट टू का मार्क्स है और टोटल मार्क्स, ठीक है। टोटल मार्क्स 200 है, मतलब टोटल 200 मार्क्स का पेपर है। अब इन, इन, इनमें से इन्होंने कितना मार्क ऑब्टेन किया, देखिए यहाँ पे आपको इसका सम चाहिए, सब्जेक्ट वन और सब्जेक्ट टू का आपको सम चाहिए यहाँ पे। तो आप कैसे करेंगे इजीली, देखिए इसका दो मेथड है फ्रेंड्स, मैं आपको दो मेथड बता रहा हूँ। पहला मेथड देखिए, यहाँ पे आप डायरेक्टली इस सेल पर जाकर बस टाइप करना, कीबोर्ड में जाकर इक्वल टू, इक्वल टू लिखना। इक्वल टू लिखने के बाद आपको क्या करना है, देखिए ये सेल का नंबर क्या है, देखिए ये सेल है डी थ्री, ठीक है। आप डायरेक्टली यहाँ पे टाइप कर सकते हैं डी थ्री प्लस ये क्या है ई थ्री, आप टाइप कर देना ई थ्री, या फिर आप यहाँ पे क्लिक अगर कर दोगे तो ऑटोमेटिकली देखिए ई थ्री ले ले रहा है। अब डायरेक्टली जो दो सेल आपको चाहिए वो आप दो सेल क्लिक कर देना, इक्वल टू लिख के बस एंटर कर देना, उसके बाद एंटर टाइप कर देना। देखिए 140 आ गया, 60 प्लस 80। अब आपको यहाँ से लेकर नीचे तक जो भी डाटा दिया हुआ है इसका जरूरत नहीं है आपको लिखने का इंडिविजुअली। आप देखिए ये फॉर्मूला डल गया, फॉर्मूला आ गया डी थ्री ई थ्री। अब ये इन्हीं सेल डी और ई को ही वो ऑटोमेटिकली सिस्टम ऐड कर लेगा। देखिए आप यहाँ से बस ड्रैग करेंगे, ये जो सिंबल आ रहा है ना, ये देखिए यहाँ पे सिंबल आ रहा है, कर्सर देखिए आप, जो सिंबल आ रहा है छोटा सा, इसको आप अगर क्लिक करके नीचे ले जाएंगे नीचे तक तो देखिए सभी का सम आ गया, इजीली कैलकुलेट हो गया, ठीक है। आपका टाइम यहाँ पे बच जाएगा। ये एक ऑप्शन है, ऐसे डी थ्री ई थ्री करके आप लिख सकते हैं। या फिर दूसरा मेथड क्या है, देखिए दूसरा मेथड है डायरेक्टली आपका, आप क्या कीजिए यहाँ पे आप टाइप कीजिए सम, ठीक है। यहाँ पे क्या टाइप कीजिए इक्वल टू, ऐसे लिखिए इक्वल टू एस यू लिख दीजिए, तो सम वाला ऑप्शन आ गया। यहाँ पे आप सम सिलेक्ट कर सकते हैं। सम करने के बाद ठीक है, तो यहाँ पे सम लिख दीजिए। सम के बाद आपको बस ब्रैकेट डालना है, ठीक है, ब्रैकेट डालना है, क्लोजिंग ब्रैकेट डालना है। अब ब्रैकेट के अंदर आपको क्या लिखना है, देखिए ब्रैकेट के अंदर आप बस आपको सिलेक्ट करना है दो सेल, डी थ्री और सॉरी डी थ्री, इसके बाद आपको कॉमा देना है क्योंकि इसका फॉर्मेट ये है, कॉमा देकर ई थ्री, ठीक है। अब सेंटर कर देना है। ये भी एक फॉर्मूला है, मतलब सम डाल के लिख सकते हैं, ठीक है, सम कर देना आप, इजीली आ जाएगा। या फिर सबसे बेस्ट मेथड यही जो मैंने आपको बताया अभी, जो कि है बस आप यहाँ पे लिखना इक्वल टू और ये दोनों को सिलेक्ट कर देना। ये 60 वाले को सिलेक्ट कर दिए, प्लस का ऑप्शन डाल दिया यहाँ पे, प्लस टाइप कर दिया और 80 सिलेक्ट कर दिया, हो गया। या फिर इजीली और एक मेथड अब देखिए, तीन मेथड्स है, डायरेक्टली आप ड्रैग कर सकते हो। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपने लिख दिया, इन दोनों को आपने ड्रैग कर दिया, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपने इक्वल टू लिखा, ठीक है, इक्वल टू। अब आपने क्या किया, इन दोनों को ड्रैग कर दिया, ठीक है, तो डी थ्री थ्री आ गया। बस यहाँ पे आपने सिंबल चेंज करना है, प्लस चेंज कर दिया, इक्वल टू डाल दिया, सेम चीज़ है, ओके। तो डिफरेंट मेथड से आप कर सकते हैं। सबसे बेस्ट है इक्वल टू लिखिए और दोनों को सिलेक्ट कर दीजिए और बीच में प्लस का सिंबल डाल दीजिए, ओके। यह हो जाएगा आपका, क्या हो गया, सम। अब देखिए परसेंटेज, तो यहाँ पे आप परसेंटेज लिख सकते हैं या फिर इस सेल को मैंने पहले से ही परसेंटेज बना रखा है। देखिए सिलेक्ट होके है, सिलेक्ट होकर और इसका वैल्यू क्या है, परसेंटेज में है, ठीक है। अगर परसेंटेज में इसका वैल्यू है तो डायरेक्टली परसेंट का सिंबल आ जाएगा, तो ये आपका आपके लिए बेटर रहेगा, ठीक है। अगर आप इसको परसेंटेज में नहीं लिखते हैं तो आपको इंटू हंड्रेड करना पड़ेगा, मतलब परसेंटेज का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए मैं नॉर्मल करके आपको दिखा रहा हूँ। अगर मान लीजिए मैंने इसको जनरल रखा है, ठीक है, अब देखिए परसेंटेज है, तो परसेंटेज का मतलब फॉर्मूला क्या हो जाएगा, जितना मार्क मिला है, marks obtained divided by total marks into hundred. तो देखिए अब लिखना है यहाँ पे इक्वल टू, तो मार्क्स कितना मिला है इनको, ये मिला है, ठीक है। अब इसको क्या करना है, आपको डिवाइड का सिंबल डाल देना है यहाँ पे, फिर टोटल मार्क्स डाल देना है, बस ये हो गया आपका, ठीक है। इसमें आपको करना है क्या, देखिए थोड़ा कुछ प्रॉब्लम हो गया, आ, एक मिनट फ्रेंड्स रुकिए। हाँ देखिए यहाँ पे इक्वल टू डाल दिया आप, इक्वल टू के बाद आपको क्या करना है, मान लीजिए ये जी हो गया और इसको डिवाइड कर दिया आप किससे, एफ से, तो आपका क्या आ गया, इक्वल टू कर दिया जीरो पॉइंट सेवन आ गया। तो जीरो पॉइंट सेवन मतलब परसेंटेज में लग रहा है, डेसिमल में लग रहा है ये। अब इसको आपको इंटू हंड्रेड भी करना होता है ना, तो इंटू हंड्रेड यहाँ पे कर सकते हैं। देखिए अगर आप यहाँ पे इंटू हंड्रेड कर देंगे, देखिए यहाँ पे आप ऊपर जाना आपका, ये फॉर्मूला बार है आपका, ठीक है, फॉर्मूला बार, यहाँ पे आप इंटू डाल दीजिए और यहाँ पे आप क्या कर दीजिए, इंटू इंटू हंड्रेड आप कर दीजिए, ओके, बस इक्वल टू कर दीजिए। अब देखिए सेवेंटी परसेंट आ गया, लेकिन परसेंट का सिंबल नहीं है फ्रेंड्स यहाँ पे, ठीक है, परसेंट का सिंबल नहीं है। तो सबसे बेटर क्या होगा आपके लिए, ऐसा मत कीजिए, सबसे बेस्ट है इसको सिलेक्ट कीजिए और इसको यहाँ से परसेंटेज सिलेक्ट कर लीजिए। परसेंटेज आप सिलेक्ट कर लेंगे तो इजीली आपका, आप देखिए इजीली हो जाएगा। कैसे देखिए, यहाँ पे मैं दे रहा हूँ बस इक्वल टू लिख दिया मैंने, इक्वल टू बस सिलेक्ट किया किसको, जी को सिलेक्ट किया मतलब 140 को, और यहाँ पे डिवाइड सिंबल दे दिया और इसको सिलेक्ट कर दिया, बस। अब इक्वल टू डाल दिया मैंने, एंटर कर दिया। देखिए परसेंटेज ऑटोमेटिकली ले गया। अब मेरे को क्या करना है, बस यहाँ पे जाना है और इसको ड्रैग कर देना है नीचे तक। देखिए ओके, सारा का परसेंटेज आ गया, आप इजीली आप कर सकते हैं। तो ये था कुछ बेसिक फंक्शंस। अब देखिए नीचे जो लिखा है मैंने एवरेज, वैसे ही एवरेज सेम हो जाएगा। देखिए बस मेरे को क्या करना है, यहाँ से लेके यहाँ तक सिलेक्ट करना है, ठीक है, और यहाँ पे जाना है मेरे को इस वैल्यू पे और एवरेज कर देना है, बस एवरेज आ गया, ठीक है। सभी का आप निकाल सकते हैं ऐसे ही, बहुत ईजी है दोस्तों। यहाँ पे जाना है एवरेज, ओके, फिर यहाँ पे जाना है और यहाँ पे आप निकाल दीजिए एवरेज, ठीक है। फिर यहाँ ये मैं सब आपको सब करके दिखा रहा हूँ, आपका जैसे कि प्रैक्टिस हो जाएगा, ठीक है। मैं आपको सब करके दिखा रहा हूँ तो आपका प्रैक्टिस हो जाएगा इजीली, इसीलिए ओके। तो आपको जो दिया होगा क्वेश्चन में उसी के हिसाब से आपको करना है। मैं आपको सब कर दे रहा हूँ बस आपको एक दिखाने के लिए कि ऐसे ऐसे होता है, ठीक है। तो ये आ गया एवरेज। अब देखिए आपको मैक्स निकालना है, तो मैक्स आप निकाल सकते हैं, वैसे ही सेम फॉर्मूला है। इन सबको मैंने सिलेक्ट कर दिया। अब देखिए ये एवरेज वाला यहाँ पे रह गया है, तो एवरेज के हिसाब से वो एवरेज को भी ले लेगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे देखिए मैक्स पे सिलेक्ट कर दीजिए, मैक्स आ गया, ओके। तो इसी हिसाब से आप मैक्स कर सकते हैं, मीन कर सकते हैं, काउंट भी कर सकते हैं। तो ये तो आप कर ही लेंगे, आपको अब आपको पता चल गया होगा, ओके। अब देखिए अब क्या आता है थोड़ा थोड़ा चीज, ये देखिए मर्ज का मैं आपको बता रहा था। देखिए यहाँ पे अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, सिलेक्ट करके मैंने इसको मर्ज कर दिया। अभी देखिए अगर ये मर्ज नहीं होता तो क्या होता, देखिए अगर मैं इसको अंडू कर दूं और इसको मैं डिलीट कर दूं यहाँ से, ठीक है, डिलीट कर देता हूँ, आपको बताता हूँ लिख के। अब देखिए मेरे को क्या लिखना है, ये क्या है स्टूडेंट डाटाबेस, तो मैंने लिखा student database for the year 2020, ठीक है, ये मैंने लिखा है। अब ये ऐसे मतलब आ रहा है बीच में, ठीक है, ये ऑलरेडी मर्ज होके है, तो बस इसको मेरे को ये करना होता है। लेकिन मान लीजिए मेरे को ये ये ऐसे क्यों हो गया, ऑटोमेटिकली हो गया ये, मतलब मर्ज नहीं हुआ, ये आपको दिख रहा है मर्ज होते हुए, लेकिन मर्ज नहीं है। देखिए बीच में मर्ज नहीं है ये, ठीक है। तो इसको मर्ज आपको कैसे करना है, आपको बस यहाँ से सिलेक्ट करना है, तीनों को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे मर्ज एंड सेंटर, देखिए अब मर्ज हो गया, ठीक है, बीच में कुछ लाइन नहीं दिखेगा आपको, एक ही बॉक्स दिखेगा। तो ये मर्ज का फंक्शन है। अब देखिए अब सभी को मेरे को क्या करना है, यहाँ पे आप ऐसे कर सकते हैं, सिलेक्ट करके पूरा डाटा को आप लेफ्ट अलाइन कर सकते हैं, राइट अलाइन कर सकते हैं, सेंटर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब ऑप्शन है इसका। इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, इसका साइज चेंज कर सकते हैं, कोई भी फॉर्मेट दे सकते हैं, ओके, कोई भी फॉर्मेट आप चाहते हैं वो लगा सकते हैं, साइज यहाँ से बढ़ा सकते हैं, छोटा कर सकते हैं, ओके। तो ये हो गया कुछ बेसिक फंक्शंस। अब देखिए और एक चीज़ है, जब आप यहाँ पे टाइप करते हैं कुछ चीज़, मान लीजिए मैंने यहाँ पे टाइप किया, थोड़ा लंबा खासा कुछ टाइप कर दिया, डाटा सेंटर, मान लीजिए मैंने ऐसा टाइप कर दिया डाटा सेंटर, ठीक है, तो ये इसके बाहर जा रहा है। तो यहाँ पे आपको कैसे करना है, बस यहाँ पे ऊपर आपको आना है, ठीक है, ऊपर आके यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। देखिए बस आपको यहाँ पे आना है, ठीक है, यहाँ पे आके आपको क्लिक कर देना है, डबल क्लिक, ठीक है, डबल क्लिक अगर आप यहाँ पे कर देंगे तो आपका हो जाएगा। देखिए पहले ही ऐसे था, बस मेरे को क्या करना है, यहाँ पे आना है, ये सिंबल आएगा ऊपर सेल जो दिख रहा है आई, यहाँ पे सिंबल आया, यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, लेफ्ट क्लिक दो बार कर दूंगा, मतलब डबल क्लिक कर दूंगा माउस में, माउस में कर देने से देखिए सिलेक्ट हो गया। बस ये आपको छोटा छोटा चीज़ है, बस मैं आपको बता रहा हूँ कि आप इजीली कर सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे भी ड्रैग कर सकते हैं, ठीक है, ड्रैग कर सकते हैं वो तो एक है, लेकिन डबल क्लिक करेंगे तो आपको टाइम बचेगा, क्योंकि ड्रैग में थोड़ा टाइम जाएगा ज़्यादा, ठीक है। तो ये छोटा छोटा चीज़ें हैं, बारीकी आपको ध्यान रखना है। ओके, अब देखिए अगला चीज़ क्या है, अगला है आपको मान लीजिए अगर यहाँ पे बॉर्डर बनाने के लिए दिया होगा, ठीक है, आपको बनाना है क्या बॉर्डर, तो पूरा आप इसको सिलेक्ट कीजिए ऐसा, यहाँ तक आपको मान लीजिए बॉर्डर बनाना है, ठीक है, तो आपने पूरा इसको सिलेक्ट कर दिया। सिलेक्ट करने के बाद अब आपको क्या जाना है, इस पर आप आपको राइट क्लिक करना है, राइट क्लिक करके आपको क्या करना है, फॉर्मेट सेल्स, ठीक है। अब देखिए बॉर्डर आ गया, बॉर्डर में आप जो बॉर्डर देंगे वो बॉर्डर आ जाएगा। आउटलाइन, यहाँ पे आप आउटलाइन कर दीजिए, ओके, तो ओके कर दीजिए। अब देखिए बॉर्डर आ गया, देखिए बॉर्डर दिख रहा है ना। अब आप इसको कलरिंग भी दे सकते हैं, जो कलर आपको दिया होगा वो कलरिंग आप दे सकते हैं। देखिए जैसे नेम वाले को, इस फर्स्ट वाले को मैं मान लीजिए यहाँ पे दे दे रहा हूँ, रेड कलर दे दे रहा हूँ, ठीक है, और इसको मैंने यहाँ पे कर दिया है ग्रीन कलर, ठीक है। तो आप मतलब कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो दिया होगा आपको क्वेश्चन में उसी तरीके से आप इसको अरेंज कर सकते हो। ओके फ्रेंड्स, तो ये रह जाएगा आपका, इजीली हो जाएगा, आप कर सकते हो। तो ये कुछ बेसिक है। अब देखेंगे हम क्वेश्चन, अगले सेशन में बताऊंगा आपको कैसे क्वेश्चंस आता है और क्वेश्चंस आएगा तो आप कैसे कर सकते हैं उसको। ओके, कम टाइम में पूरा आपको ये टाइप करना होता है, मैंने यहाँ पे पहले से टाइप करके रखा है, आपको ये पूरा टाइप करना है फ्रेंड्स। ओके, अब मान लीजिए इसको मेरे को कुछ देना है, बॉर्डर देना है, ठीक है, तो यहाँ पे आप बॉर्डर दे सकते हैं। <clears throat> लेआउट में जाके, अब यहाँ पे लेआउट नहीं, डायरेक्ट राइट क्लिक करके आप बॉर्डर दे सकते हैं। यहाँ पर अपना राइट क्लिक कर देना है, ठीक है, राइट क्लिक करके फॉर्मेट सेल्स में जाना है आपको, और यहाँ पे आपको क्या कर देना है, फिल कर देना है बस। ओके, अब देखिए ऊपर वाला एक सेपरेट बॉर्डर हो जाएगा। इसका थिकनेस भी आप बढ़ा सकते हैं, वहीं पे ऑप्शन था, ठीक है, थिकनेस बढ़ा सकते हो बॉर्डर का, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप कर सकते हो। तो आपको क्या करना होता है, ये सब टाइप करना होता है, ठीक है, जो दिया रहेगा पूरा ये आपको नेम टाइप करना है, मार्क्स टाइप करना है, ठीक है, ये तो आपको टाइप करना ही रहेगा पहले, उसके बाद टोटल मार्क्स ये तो कॉमन रहेगा, ऐसे आपको करना होता है, मतलब जनरल फॉर्मेट में ऐसे क्वेश्चन आता है। तो चलिए फिर यही था कुछ इसके बारे में। और आपको जहां पे दिया होगा फ्रेंड्स सेव करने के लिए, वहीं पे आप जाके सेव करना। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सेव के लिए किस फॉर्मेट में दिया होगा और किस फोल्डर में सेव करने के लिए दिया होगा। डेस्कटॉप में एक फोल्डर मान लीजिए उन लोगों ने खोल दिया होगा, बोला होगा, इंस्ट्रक्शन आपको पूरा साफ साफ लिखा होगा, उसी के हिसाब से आप करना।
तो ठीक है, तो चलिए मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कुछ बेसिक जानकारी जो कि एक्सेल के बारे में था। अब जो भी क्वेश्चंस आगे आएगा, मतलब जो भी मेरे को मिलेगा प्रीवियस का क्वेश्चंस, मैं आपको डिस्कस करवा दूंगा अगले सेशन पे। तब तक के लिए खुश रहिए, मोटिवेटेड रहिए फ्रेंड्स। और जो लोग भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। और आईसीसीआर का अभी निकला है, मैंने जैसे आपको बोला था कि 20 अक्टूबर तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, तो 20 अक्टूबर तक उन्होंने एक नोटिस दिया है जिसमें लिखा है कि 20 अक्टूबर को ही रिजल्ट मतलब इंडिविजुअल स्कोर कार्ड मिलेगा। तो ये वीडियो मैं बना दूंगा आपके लिए, उसके लिए, ओके। लेकिन उन्होंने अभी तक कुछ रिलीज़ नहीं किया है, अभी तक कुछ इंटीमेशन नहीं आया है, तो देखेंगे। और उसका skill test का डेट भी आ गया है, ओके। तो उसी हिसाब से आप रेडी रहिए। ओके फ्रेंड्स, टेक केयर, मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।